हेलो एफ्रिवन वेलकुम बैक तो माई चैनल फ्रेंट आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं बहुत ही अमीजिंग रेसिपी यानि कि आज हम बनाएंगे घर पे पॉपकॉन और हमारे पॉपकॉन में सबसे खास बात यह होगी कि यह जो हम पॉपकॉन बना रहे हैं यह बना रहे हैं कि ना इन में फेट होगा ना ओल होगा तो चलिए फ्रेंट शुरू करते हैं वीडियो को बनाना विदाउट ओयल पॉपकॉन बनानी के लिए यहां पी मैंने लिया है लग बग 50 ग्रम पॉपकॉन और 50 ग्रम पॉपकॉन में अब हम डालेंगे लग बग ती स् हेंग पाउडर थोड़ा सा मुझे कम लग रहा है तो मैंने थोड़ा सा और डाल दिया बिकास मुझे यलो यलो ज्यादा पसंद है तो अब हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा यानि की बिल्कुल इतना सा पानी लेंगे और इस पे इस तरह से डाल देंगे और इनको इस तरह से बिल्कुल छोड़ा सा पानी हमें लेना है ज्यादा पानी नहीं लेना है पानी को इस पर छाटना है और तुछ नहीं करना अब हम इसको टेंग मिनिट्स के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे दूसरे तरफ मैंने कूकर को गैस पर रख दिया है और इसमें हम लगबग नमक डालेंगे 200 ग्राम तो यह मैंने डाला लगबग 200 ग्राम नमक और इसको इस तरह से फिला देंगे और इसे हमें फुल अफ गरम करना है जब जहां तक 10 मिनट के लिए हमने पॉपकॉन को रेस्ट पर छोड़ा है तब तक हमारा जो नमक है वो भी गरम हो जाएगा यह देखे आप देख सकते हूं मैंने फ्रेश नमक डाला था इसका कलर चेंज हो गया है इसका मतलब नमक अच्छे से गरम हो चुका है तो अभी लगबग इसको जो पॉपकॉन थे उनको भी रखे वे दस मिनट हो चुके तो आप वहम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से एक बार ऐसे मिक्स कर देंगे जैसे ही एक दो पॉपकॉन फूटने शुरू हो जाएंगे वैसे हम इसको कवर कर देंगे और तब तक हम इसको बंद रखेंगे जब तक इसमें से पॉपकॉन के फूटने की बोई साती रहेगी हुटना स्टाट हो गया है तो अब इसको हम धकन से कवर कर देंगे और अब इसको दो मिनट के लिए लगबग ऐसे ही कवर रहने देंगे तो पॉपकॉन बनके बिल्कुल रड़ी है यह देखिए फूल चुक्या अच्छे से तो अब हम इनको चलने से छान लेंगे इस तरह से पॉपकॉन बनके बिल्कुल रड़ी है यह देखिए विद्धाव टोयल हमने यह पॉपकॉन बनाए है तो फ्रेंट्स अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इसको लाइक किजेगा शेर किजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो थैंक्स पर वाचिंग मिलिंगे नेक्स वीडियो में बबाई